Paris Olympics 2024 से सुबह की बड़ी खबर, vinesh phogat जो हैं डिस्क्वालीफाई हो गई हैं अपने फाइनल मुकाबले से पहले। इस पर अलग अलग प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi का भी ट्वीट आया है। मेरे साथ विकास है, उनसे जानूंगा और समझते हैं क्या कुछ कहा उन्होंने।
Brought to you by Technosport.
Spirit तो वही है जो मैदान में उतरे। Technosport, sport your spirit.
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी ने एक ट्वीट किया है, मैं उसको अंग्रेजी में ट्वीट है, मैं उसका हिंदी मीनिंग बता देता हूँ। प्रधानमंत्री ने लिखा है कि विनेश, आप चैंपियनों में एक चैंपियन हैं, आप भारत का गर्व हैं और हर एक भारतीय के लिए प्रेरणा हैं। आज की असफलता बहुत दुखद है, काश शब्द जो है उस निराशा को व्यक्त कर सकते जो मैं महसूस कर रहा हूँ। साथ ही मुझे पता है कि आप दृढ़ता की मिसाल हैं, चुनौतियों का सामना करना हमेशा आपकी प्रकृति रही है। कम बैक स्ट्रॉन्गर, हम सब आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, मजबूती से वापस आए। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने ये ट्वीट किया है।
जी बिल्कुल, प्रधानमंत्री के अलावा और भी कई नेताओं के, राजनेताओं के रिएक्शंस आ रहे हैं। विकास, उनके बारे में अगर आप बता पाएँ तो।
इसके अलावा करण भूषण सिंह सांसद हैं जो कैसरगंज से और उत्तर प्रदेश कुश्ती एसोसिएशन में अध्यक्ष भी हैं, उनका स्टेटमेंट आया है। उन्होंने कहा है कि vinesh phogat के डिस्क्वालिफिकेशन से देश का नुकसान हुआ है, इस बारे में अपील करेंगे। ये बाइट हम आपको सुनवा देते हैं।
नहीं, हम लोग तो अभी पार्लियामेंट से निकल रहे हैं।
लेकिन आपको लगता है कि एक बड़ा जो चूक था, मतलब गोल्ड था,
एक देश का नुकसान हुआ, अगर ऐसा हुआ है तो देश का नुकसान हुआ।
सर आपको लगता है कि अपील करना चाहिए इसके ऊपर?
हाँ जरूर, फेडरेशन इसमें अपना जवाबदेही करेगी, देखेगी, बात करेगी कैसे क्या हो सकता है।
आपको लगता है कि अपील में आप जाएंगे, उसका समर्थन करेंगे?
हम अपनी तरफ से।
इसके अलावा संजय सिंह, आम आदमी पार्टी के नेता हैं संजय सिंह, उन्होंने भी ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि ये विनेश नहीं देश का अपमान है। vinesh phogat पूरी दुनिया में इतिहास रचने जा रही थी, उनको 100 ग्राम overweight दिखाकर अयोग्य घोषित करना घोर अन्याय है। पूरा देश विनेश के साथ खड़ा है। भारत सरकार तुरंत हस्तक्षेप करे, अगर बात ना मानी जाए तो ओलंपिक का बहिष्कार करे। उन्होंने बड़ी बात कही है कि अगर यहाँ पे बात नहीं मानी जाती है तो ओलंपिक का बहिष्कार करें।
जी जी, संजय सिंह के अलावा और नेताओं की प्रतिक्रिया?
अभी फ़िलहाल तो यही प्रतिक्रिया आई है। मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड भी बता देता हूं कि जो vinesh phogat हैं, हम सबने देखा था कि कल किस तरीके से उन्होंने सेमीफाइनल जीता था और उसके बाद वो फाइनल में पहुंच गई थी और 50 किलोग्राम जो वेट है उस कैटेगरी में महिला रेसलर के तौर पर वो पहली भारतीय महिला रेसलर थी जो फाइनल्स में पहुंची थी।
जी। जी।
और कहा जा रहा था कि वो पदक की दावेदार थी, गोल्ड मेडल की दावेदार थी। जिस तरीके से उन्होंने चैंपियन को हराया था, उसके बाद कहा जा रहा था आज उनका यूएसए की खिलाड़ी से मुकाबला भी होना था, लेकिन जब वेट हुआ तो उसमें उनका वेट ज़्यादा है। अलग अलग मीडिया रिपोर्ट्स में अलग अलग बातें कही जा रही है। कहीं कहा जा रहा है कि 50 ग्राम ज़्यादा था, कहीं बताया जा रहा है 100 ग्राम ज़्यादा था।
जी।
लेकिन 50 किलो वेट कैटेगरी से एक ग्राम भी अगर ज़्यादा वेट होता है तो उस खिलाड़ी को Disqualify कर दिया जाता है।
Disqualify कर देते हैं। जी
और अब इस कैटेगरी में सिर्फ दो ही मेडल मिलेंगे, एक होगा गोल्ड और एक होगा ब्रॉन्ज।
जी
सिल्वर मेडल अब किसी भी खिलाड़ी को नहीं मिलेगा।
जी, सिल्वर मेडल जो है वो किसी भी खिलाड़ी को नहीं मिलेगा। और इस पूरे मामले पर जो है संसद में भी हंगामे की तस्वीरें कुछ सामने आई हैं। वहाँ पर क्या कुछ हुआ उसके बारे में मैं, मेरे साथी गौरव हैं, मैं उनके पास जाना चाहूँगा और उनसे समझना चाहूँगा एक बार। गौरव, क्या कुछ संसद में हो रहा है?
देखिए, संसद में विपक्ष के कई नेताओं ने इस मसले को उठाया है और खेल मंत्री दोपहर तीन बजे इस मामले पर जवाब देंगे। और अभी खबर आ रही है कि डिहाइड्रेशन की वजह से विनेश की तबीयत खराब हो गई है और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है पेरिस में ही।
आ, बिल्कुल, देखिए ये तमाम अपडेट्स थे, उनके घर वालों के भी रिएक्शंस अलग अलग सामने आए। महावीर फोगाट ने कहा है कि अब कोई मेडल नहीं और काफ़ी भावुक थे कहते हुए। तो अभी तक जो नई जानकारी आ रही हैं वो यही हैं, और भी जो नए अपडेट्स आएंगे वो Lallantop पर आपको मिलते रहेंगे।